जिलाचंबा के SMC अध्यापक संग द्वारा 24 दिसंबर को होने वाली रैली को स्थागित कर दिया गया है इसके लिए आज SMC संग के प्रधान ने जिलापरशाशन को एक ग्यापन सूपा जिसमें ये सूचन दी गई कि अब 24 दारीक को होने वाली इस रैली को स्थागित कर दिया जाएगा इस बारे में बोलते हुए SMC अध्यापक संग के प्रधान अमित महरा ने बताया कि गत दिनों संग के द्वारा एक प्रेस कोंफेंस की गई थी जिसमें सरकार द्वारा स्थाई निती निर्मान को लेकर पॉलिसी की मांग की गई थी और 10 दिन बार विरोध रैली निकालने की बात कही थी लेकिन सरकार द्वारा आश्वाशन मिलने के बाद हमें इस रैली को स्थागित कर रही है और हमें उम्मीद है कि मुख्यमंतरी आने वाली क्याविनेट की बैठक में उनके लिए स्थाई पोलिसी लाएंगे तो जैसे कि हमारी एक SMC पीरिड बेसिज यूनियन जिला चमबा की साथ आठ दिन पहले एक प्रेस कॉनफरेंस इराबती में हुई थी तो उसमें हमने सरकार को जो था वो दस दिन का अल्टीमेटम दिया था अपनी स्थाई पॉलसी बनाने के लिए तो हमने सरकार को यह एल्टीमेटम दिया था कि अगर दस दिन में जो है वो या दस दिन से दस दिन तक अगर हमारी स्थाई पॉलसी नहीं बनती है तो हम सभी SMC शिक्षक जो है वो सडक पर उतरेंगे लेकिन मैं आज ही हाली से हाली अभी शिमला से आया हूँ और अभी मैं तीन-चार दिन शिमला में मैंने स्टेट डेलिकेट्स अपने SMC यूनिन के जो थे उनके साथ काम किया और हम उसमें EM साब से मिले, CM साब से मिले और बाकी सरकार के मंत्रियों से मिले तो उसमें हमें CM साब ने जो है वो अश्वाशन दिया है कि आपकी स्थाई पॉलसी जो है वो जल्दी बनाई जाएगी और आपका जो कोई भी भाशा द्यापक है, L.T. है जो अभी सर्प्लस सिटे हैं तो कोई भी जो L.T. जो है वो कोई भी L.T. जो है वो डिस्टर्व नहीं होगा तो इसलिए जो चमबा की जो रैली थी 24 दिसंबर की उसको मतलब की CM साब के अश्वाशन के चलते जो है हमने फिलाल कुछ दिनों तक उसको जो हमने स्थगित कर दिया है अगर अगामी जो अब कैबिनेट होगी उसमें अगर SMC पीरिट बेसिज जी अध्यापकों के लिए जो है वो जल्दी से पॉल्सी नहीं बनती है तो फिर हम SMC पीरिट बेसिज अध्यापक संग पूरे हिमाचल प्रदेश का जो है 2555 SMC टीचर समुईक रूप से जो है वो फिर शिमला में जो है वो एक 2555 हम जो है एक विशाल रैली जो हम वो कर सकते हैं लेकिन मुझे आशा है कि जो CM साब ने अश्वाशन दिया है कि जल्द ही आपके लिए स्थाई पॉल्सी का निर्मान किया जाएगा तो मैं समस्ता हूँ कि CM साब जो है जल्दी से जो है वो SMC पीरड बेसी दियापकों के लिए जो है वो एक स्थाई पॉल्सी जो है वो अगामी कैबिनेट आने वाली कैबिनेट में लाएंगे जी